बच्चों कंटिन्यू करते हैं जेनेटिक डिसऑर्डर्स को, और इस सीरीज में हम ऑटोसोमल डिसऑर्डर्स पढ़ते हैं जिसमें है phenylketonuria. Phenylketonuria बहुत थोड़े से टेक्स्ट में आपकी बुक में दिया हुआ है, तो हम कोशिश करेंगे कि उतना ही जाने पहले, और, अ, क्या ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, कैसा डिजीज है, देखते हैं। ये इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म, तो इससे तो ये पता चलता है कि जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी है वो अफेक्ट होगी, कोई मेटाबॉलिक रिएक्शन अफेक्ट होगी। कौन सी रिएक्शन अफेक्ट होगी अभी जानते हैं। जेनेटिक्स की बात करें तो ये ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट है। ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट है तो यानी कि एक्स या वाई पे इसका जीन नहीं होगा। किस पे होगा? किसी ऑटोसोम पे होगा। किस नंबर पे? बारह नंबर के क्रोमोसोम पे, chromosome number twelve. The affected individuals lack enzyme that convert phenylalanine into tyrosine. दो अमाइनो एसिड है, फेनाइल एलेनिन से टायरोसिन बन जाती है, अभी हम बना के भी देखेंगे कैसे बनेगी। And converted into phenyl pyruvic acid. जब फेनाइल एलेनिन से टायरोसिन में कन्वर्जन नहीं हो पाएगा तो ये phenyl alanine phenyl pyruvic acid और उससे मिले जुले कंपाउंड्स में चेंज हो जाएगा, और ये कंपाउंड क्या होंगे, ब्रेन में एक्युमुलेट हो जाएंगे। ठीक है, accumulation of these into brain lead to mental retardation. इसकी वजह से मेंटल रिटार्डेशन चालू हो जाएगा और ये यूरिन में भी आना शुरू हो जाएंगे। यूरिन में आना शुरू हो जाएंगे तो पता चल जाएगा कि phenylketonuria की बीमारी है। ठीक है, अब यूरिन में क्यों आना शुरू हो जाएंगे? क्योंकि किडनी इनका अच्छे से एब्जॉर्प्शन नहीं कर पाएगी जो फेनाइल पायरुविक एसिड और उसके कंपाउंड्स होंगे। तो पहले इस रिएक्शन को देखते हैं फिर समझते हैं। देखिए दो अमाइनो एसिड का नाम आया है इसमें। पहला अमाइनो एसिड है फेनाइल एलेनिन। तो देखिए कोई भी तीन दो कोई भी अमाइनो एसिड होता है उसमें तीन ग्रुप कॉमन होते हैं। एक तरफ अमाइनो ग्रुप होगा, एक तरफ एसिड ग्रुप होगा, एक हाइड्रोजन होगा, और वेरी करता है ये फोर्थ ग्रुप। तो यहां पे अगर ये लगा हुआ है सी एच टू के साथ फेनाइल लगा हुआ है, तो ये अमाइनो एसिड है phenyl alanine. Phenyl alanine C H three होता तो एलेनिन है, फेनाइल ग्रुप लग गया तो फेनाइल एलेनिन है। अब इसमें एक एंजाइम इसके ऊपर काम करता है, उस एंजाइम का नाम है फेनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सीलेज, और इसकी वजह से इसमें कन्वर्ट हो जाती है, थोड़ा सा कन्वर्जन हो जाता है। क्या कन्वर्जन हो जाता है?
सी एच टू भी यही रहता है, यहां पे ओ एच ग्रुप आ जाता है। अभी ये अमाइनो एसिड फेनाइल एलेनिन थी और अभी ये अमाइनो एसिड टायरोसिन हो जाएगी। और ये कब होता है? जब ये कन्वर्जन नॉर्मल होता है, नॉर्मली ऐसा होता है। टायरोसिन बहुत ही इंपॉर्टेंट अमाइनो एसिड है, इसका इस्तेमाल होता है डोपामाइन के फॉर्मेशन में, इसका फॉर्मेशन इन्वॉल्वमेंट होता है, अ, मेलेनिन के फॉर्मेशन में। मेलेनिन आप जानते हो स्किन का पिगमेंट है। इसका होता है एपिनेफ्रिन के फॉर्मेशन में, एपिनेफ्रिन एंड नॉर एपिनेफ्रिन, ये एड्रिनल ग्लैंड के हार्मोन है। ये कब होगा? जब सब कुछ सामान्य है, सब कुछ नॉर्मल है, लेकिन किसी कारण से अगर इस एंजाइम में म्यूटेशन हो जाए, अगर किसी कारण से इसके एंजाइम के जीन में म्यूटेशन हो जाए, एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है, आपको नहीं जाना है उस पर, सब्स्टिट्यूशन होता है, बस इतना जान लीजिए, ठीक है। जेनेटिक्स पे ज़्यादा जाना नहीं है, बुक ने आपके ज़्यादा लिखा नहीं है तो ज़्यादा माथापच्ची करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि हमें अल्टीमेटली बेसिक सीखना है और आगे बढ़ना है। पैथोलॉजिकल एस्पेक्ट हम इसलिए नहीं डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि कल को अगर आप मेडिकल प्रोफेशनल बनोगे या पैरामेडिकल प्रोफेशनल बनोगे, अपने आप सीख जाओगे। तो अगर इसमें म्यूटेशन हो जाता है तो फिर क्या होगा? तो ये कन्वर्जन नहीं होगा, फेल हो जाएगा। और क्या बन जाएगा? फेनाइल पायरुविक एसिड बन जाएगी और उसके डेरिवेटिव बन जाएंगे। तो क्या मेलेनिन प्रॉपर बनेगा? नहीं बनेगा। डोपामाइन प्रॉपर बनेगा? नहीं बनेगा। एपिनेफ्रिन नॉर एपिनेफ्रिन बनेंगे? नहीं बनेंगे। तो इससे प्रॉब्लम क्या आएगी? इससे मेंटल रिटार्डेशन चालू हो जाएगा। आप जानते हो डोपामाइन एक बहुत अच्छा न्यूरोट्रांसमीटर है, इससे स्किन में रैशेज आने लगेंगे, स्किन में रैशेज आने लगेंगे। डोपामाइन, एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन, ये सब बिहेवियर को भी काफी हद तक कंट्रोल करते हैं। यहां पे बिहेवियरल चेंजेस भी आएंगे, बिहेवियरल प्रॉब्लम्स भी आएंगी, और ये सिर्फ इस वजह से आएंगी कि ये कन्वर्जन नहीं हो पाएगा म्यूटेशन की वजह से। तो ये एक तरह का ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। बिहेवियरल चेंजेज में जैसे मूड स्विंग होगा, प्रॉपर वर्क, मूड स्विंग कई कारण से हो सकता है, लेकिन ये भी एक कारण हो सकता है। तो phenylketonuria में इतनी ही बातें आपकी बुक में बताई गई हैं, तो इतना काफी है, इतनी बताई गई हैं तो इतना काफी है। ये याद रखना है कि कन्वर्जन नहीं हो पाता है, ठीक है, किसका? फेनाइल एलेनिन का टायरोसिन में। क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि जो एंजाइम कन्वर्ट करता है उस एंजाइम का क्या नाम है? फेनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज। वो एंजाइम म्यूटेट कर जाता है जिसकी वजह से फेनाइल एलेनिन टायरोसिन में कन्वर्ट ना होके फेनाइल पायरुविक एसिड और उसके डेरिवेटिव में कन्वर्ट हो जाती है। ये सारी चीज़ें नहीं बनती हैं तो ये सारी प्रॉब्लम्स आने लगती हैं, ठीक है। और इसका डिटेक्शन हम यूरिन से बहुत आराम से कर लेंगे, क्योंकि यूरिन में भी ये डेरिवेटिव इसके दिखने लगेंगे। तो ये phenylketonuria के बारे में था। इसके बाद कोई दूसरा जेनेटिक डिसऑर्डर। Thank you.